स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Adda247 में। और आज हम लोग डिस्कस करेंगे जो हमारा दिवाली की हॉलीडेज में ये वीकली एमसीक्यू नहीं हो पाए थे, एट टू लेके फोर्टीन ऑफ November वाला जो एक कह सकते हैं ये वाला पार्ट है, ये हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं। आज हम लोग 75 एमसीक्यूज का डिस्कशन करेंगे। आप लोगों से गुजारिश रहेगी प्लीज इस वीडियो के लिंक को कॉपी करके मैक्सिमम जितना आप लोग शेयर कर सकते हैं प्लीज यार शेयर करना स्टार्ट करिएगा। Okay so guys, good afternoon, good afternoon, good afternoon, good afternoon. चलिए स्टार्ट करते हैं, जब तक आप इस सेशन को शेयर करना फटाफट से। ओके, <clears throat> सबसे पहले स्टार्ट करते हैं यहां पर आज के इंपॉर्टेंट कि जितने भी स्टूडेंट जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, नोटिफिकेशन बेल पे प्रेस करिए जिससे कि आपको प्रॉपर क्लासेस के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। ओके, अब जरा एक इंपॉर्टेंट चीज, आज कोई भी प्रोडक्ट आप लोग परचेज करते हैं तो वाई वन सिक्स एट कोड पर आपको इस कोड पर वाई वन सिक्स एट कोड इस्तेमाल करिए, 72% डिस्काउंट मिलेगा प्लस 2 ईयर की अनलिमिटेड वैलिडिटी के साथ। कोई भी प्रोडक्ट लेंगे 2 साल की वैलिडिटी है, मतलब लाइव क्लासेस जब तक चलती हैं 10 15 20 25 दिन 2 महीने, लेकिन उसके बाद वो 2 साल तक रहेगा। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। एक और इंपॉर्टेंट चीज, हम लोगों का जो फाइनेंशियल अवेयरनेस का बैच है, फाइनेंशियल अवेयरनेस का बैच, ऐसे स्टूडेंट जो बैंक एग्जाम के लिए जा रहे हैं और बिल्कुल उनको फाइनेंशियल अवेयरनेस के बारे में आइडिया ही नहीं है कि कहां से करें हम लोग, क्योंकि बुक्स में आप लोग देखते हैं अक्सर वही पुरानी चीजें आपको मिलती हैं, बट अभी कंटेंट बहुत अपडेटेड हो चुका है। तो इसके लिए वॉरियर 4.0 बैच है, इसमें आप लोग एनरोल करा लीजिए। मेरी इसमें क्लास मंडे टू फ्राइडे होती है और 2 घंटे की क्लास रहती है डेली बेसिस पे। डाउट रिजॉल्व करने के लिए मैंने एक स्पेशल तरीका ढूंढा है और उससे हम लोग अपने डाउट्स भी रिजॉल्व करते हैं वन बाई वन एक एक स्टूडेंट के। ओके, <clears throat> इस बैच में आप लोग प्लीज एनरोल करा लीजिएगा जिनको भी अपना financial awareness, banking awareness strong करना आंख बंद करके। ऐसे बच्चे जो कि बैंक एसएससी रेलवे किसी भी, अ, अ, किसी भी, अ, की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए स्टैटिक जीके बैच है। स्टैटिक पोर्शन यहां से आपका कवर हो जाएगा। इस स्टैटिक जीके बैच की जो टाइमिंग है वो नाइन टू टेन है और ये भी मंडे टू फ्राइडे होता है। किसी भी बैच में एनरोल कराने के लिए आपको करना क्या, वाई वन सिक्स एट कोड इस्तेमाल करना है, 72% डिस्काउंट। आज 6 बजे कुछ आपके लिए आने वाला, तो 6 बजे का सेशन आपको देखना है। और आज अनिल नागर सर आपके साथ शाम को 7 बजे मिलेंगे, एसबीआई की बात अनिल नागर सर के साथ, तो शाम को कोशिश करेंगे 7 बजे जुड़ने की। ओके, अब बढ़ते सबसे पहला MCQ, grandparents bag of stories is authored by whom? Grandparents, it is sorry big नहीं, it is bag of stories किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये लिखी गई है सुधा मूर्ति के द्वारा। सुधा मूर्ति ने लिखी है grandparents bag of story. Grandparents bag of stories किसके द्वारा लिखी गई? आंसर बनता है सुधा मूर्ति के द्वारा। सुधा मूर्ति इसकी ऑथर है। इसके अलावा बाकी के जरा ऑप्शंस देखो, जो सरब, सरबप्रीत सिंह है, सरबप्रीत सिंह है, इन्होंने अभी हाल ही में।
Night of Restless Spirit the stories from 1984 इस बुक को लिखा है। इस बुक का नाम है यहाँ पर Night of the Restless Spirits Stories from 1984। It is authored by the Sarpreet Singh. Bye bye Corona is authored by Pradeep Srivastava. Jugalbandi the BJP before Modi is authored by Vinay Sitapati. And Pandemonium, Pandemonium the Great Indian Banking Tragedy hard cover Tamal Bandyopadhyay. And Grandparents Bag of Stories authored by the Sudha Murty. पांच बुक आपके क्लियर होनी चाहिए। नेक्स्ट, किस दिन, which day is observed as the World Radiography Day? किस दिन विश्व रेडियोग्राफी दिवस के रूप में मनाया जाता है? ऑप्शन नंबर फिफ्थ है एट्थ ऑफ November को वर्ल्ड रेडियोग्राफी डे के रूप में मनाते हैं। Eighth of November World Radiography Day के रूप में मनाया जाता है। <clears throat> पांच, दो November को International Day to End Impunity, to end impunity, to end impunity for crime against journalist. पांच November वर्ल्ड सुनामी डे। छह November को International Day for Preventing the Exploitation of Environment in War and Armed Conflict. सात November को, सात November को कौन सा डे आता है एक बार देख लेते हैं। सात November को नेशनल कैंसर अवेयरनेस डे, आठ November वर्ल्ड रेडियोग्राफी डे, छह November को International Day for Preventing the Exploitation of Environment in War and Armed Conflict, पांच November World Tsunami Awareness Day and दो November को International Day to End Impunity for Crime Against Journalist. Okay, ये डे मनाए जाते हैं। अगला सवाल, औपचारिक रूप से पेरिस जलवायु समझौते को छोड़ने वाला एकमात्र देश कौन सा देश बन गया? Which country become only country to formally quit the Paris Climate Agreement? USA. USA पहला देश है, यूएसए पहला देश है जिसने कि पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट को क्विट कर दिया। पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट को क्विट करने वाला फर्स्ट कंट्री कौन सा है? यूएसए है। ओके, अगला देखिएगा, मछली पकड़ने वाले समुदाय की मदद के लिए एक अग्रणी पर्यावरणीय कार्यक्रम परिवर्तनम किस राज्य में शुरू किया गया? अब pioneering eco sustainable programme Parivartanam to help the fishing community was launch in which state? तो एक सवाल यही है कि ये जो परिवर्तनम कार्यक्रम है जो कि मछली पकड़ने वाले जो भी समुदाय हैं उनकी मदद के लिए लॉन्च किया गया एक अग्रणी पर्यावरणीय कार्यक्रम है, एक पायनियर इको सस्टेनेबल प्रोग्राम है, ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो ये केरल के द्वारा किया गया। केरल सरकार ने इसको लॉन्च किया था, इसका नाम है परिवर्तनम, परिवर्तनम। अगला देखिएगा, शिक्षा राज्य मंत्री संजय धोत्रे ने किस आईआईटी के छात्रों के लिए एक स्वयं सहायता वेबसाइट बंधु लॉन्च करी है? Minister of State for Education Sanjay Dhotre launch a self help website Bandhu for student of which IIT? Option number one IIT Bombay. IIT Bombay के छात्रों के लिए, आईआईटी बॉम्बे के छात्रों के लिए Minister of State for Education Sanjay Dhotre ने अभी एक सेल्फ हेल्प वेबसाइट बंधु को लॉन्च किया था, बंधु को। नेक्स्ट, किस राज्य ने अपना स्थापना दिवस 9 November को मनाया है? Which state has observed its foundation day on ninth of November? Ninth of November को किसने मनाया है? तो ये उत्तराखंड ने। उत्तराखंड ने 9 November को अपना फाउंडेशन डे सेलिब्रेट किया था, अपना स्थापना दिवस मनाया था।
नेक्स्ट, किस राज्य के राज्यपाल ने मेडिकल पाठ्यक्रमों में राज्य के सरकारी स्कूलों के छात्रों को 7.5% आरक्षण प्रदान करने के लिए विधेयक पर अपनी सहमति दी? Which state governor has given its assent to the bill to provide 7.5% reservation to student of states government school in medical course, courses? तो मेडिकल कोर्सेज में अभी हाल ही में 7.5% रिजर्वेशन के लिए राज्य के स्कूलों के लिए, राज्य के जो स्कूल है उनके लिए किस राज्य के, किस राज्य के द्वारा यहाँ पर एक बिल को अप्रूव किया गया, किस राज्य के गवर्नर के द्वारा एक बिल को अप्रूव किया गया है, तो ये तमिलनाडु। इसे इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना यार, इसकी उम्मीद थोड़ी ज्यादा बनेगी। मतलब कि जो ये है तमिलनाडु राज्य के राज्यपाल ने मेडिकल पाठ्यक्रमों में, मतलब कि जो मेडिकल कोर्सेज हैं उनमें राज्य के सरकारी स्कूलों के छात्रों को 7.5% आरक्षण प्रदान करने के लिए विधेयक पर अपनी मंजूरी यहाँ पर दे दी है। नेक्स्ट, टी ट्वेंटी क्रिकेट इतिहास में 1000 छक्के लगाने वाले पहले बल्लेबाज कौन बन गए हैं? Who become the first batsman to get 1000 sixes in T20 cricket history? तो टी ट्वेंटी क्रिकेट हिस्ट्री में 1000 सिक्सेस लगाने वाले जो बल्लेबाज बने उनका नाम है क्रिस गेल। क्रिस गेल ने टी ट्वेंटी क्रिकेट में, यहां पर आंसर बनता है मेरे दोस्त क्रिस गेल, यहां पर ये पहले खिलाड़ी बन गए हैं। ओके ठीक है, नेक्स्ट देखना मेरे दोस्त, अगला नेक्स्ट, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी किस संस्थान में स्वामी विवेकानंद की मूर्ति का अनावरण किया? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस संस्थान में, किस संस्थान में स्वामी विवेकानंद जी की मूर्ति का अनावरण किया है? फटाफट से बताइएगा किस संस्थान में उन्होंने ये अनावरण किया है। Okay, Prime Minister Narendra Modi unveiled a statue of Vivekananda at which institute? किस इंस्टीट्यूट में स्वामी विवेकानंद जी की मूर्ति का अनावरण किया गया? ठीक है, तो आंसर बनता है यहां पर सर जेएनयू में। कहां पर किया गया? जेएनयू में किया गया, जेएनयू में। नेक्स्ट, पक्के टाइगर रिजर्व या जिसे आप लोग पखुई टाइगर रिजर्व के नाम से भी जानते हैं, पखुई, पखुई टाइगर रिजर्व के नाम से भी जानते हैं, 8 पूर्वोत्तर राज्यों में ग्रीन सैनिकों के लिए कोविड नाइनटीन के खिलाफ बीमा प्रदान करने वाला पहला बन गया है। Pakke tiger reserve has become first in the 8th north east state to provide insurance covers against COVID nineteen for green soldiers. It is in which state? It is in Arunachal Pradesh. ये किसमें है? ये अरुणाचल प्रदेश में है। इंपॉर्टेंट बात करना, ये किसमें मेरे दोस्त? अरुणाचल प्रदेश में। ओके, अरुणाचल प्रदेश में, अरुणाचल प्रदेश में पखुई टाइगर रिजर्व कहां पर है? अरुणाचल प्रदेश में। Pakhui tiger reserve is located in the Arunachal Pradesh. ठीक है, नेक्स्ट मेरे दोस्त, अगला देखिएगा, अगला नेक्स्ट, जो बिडेन को अमेरिका के किस नंबर के राष्ट्रपति के रूप में चुना गया है? Joe Biden has been elected as the president of United State and it is a dash president of United State. इसका मतलब किस नंबर के वह राष्ट्रपति हैं? तो he is a forty sixth, he is a forty sixth president of the यूनाइटेड स्टेट, ओके, ये यूनाइटेड स्टेट के छियालीस, ठीक है, छियालीसवें यहां पर राष्ट्रपति हैं। उपराष्ट्रपति के रूप में चुने जाने वाले अमेरिकी इतिहास में पहली महिला कौन बन गई? उपराष्ट्रपति के रूप में चुने जाने वाली अमेरिकी इतिहास में चुने जाने वाली अमेरिकी इतिहास में पहली महिला कौन बन गई है? Who become first women in American history to be elected as the vice president? Most important mark करना यार, ये ये तो क्वेश्चन नॉर्मल है और सब लोग टिक भी कर सकते हो और आएगा भी एग्जाम में, हलवा क्वेश्चन है। आंसर यहां पर बनता option number Kamala Harris, Kamala Harris, इसे याद रखना है। केंद्रीय जल मंत्रालय द्वारा प्रस्तुत राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2019 के तहत सर्वश्रेष्ठ राज्य श्रेणी के तहत किस राज्य ने पहला स्थान हासिल किया है? Which state bagged the first place under the best state category under the National Water Award 2019 presented by the Union Ministry of Jal Shakti? Union Ministry of Jal Shakti ने अभी नेशनल वाटर अवार्ड 2019 दिए हैं, उसके तहत best best state best state में यहां पर तो मतलब वाटर कंजर्वेशन के मामले में पहला राज्य सबसे बेहतर कौन सा रहा है? वाटर कंजर्वेशन के मामले में राज्य कौन सा राज्य पहले स्थान पर रहा है? आंसर बताएं यहां पर तमिलनाडु, तमिलनाडु, ओके, तमिलनाडु। देखो तमिलनाडु काफी न्यूज में है और तमिलनाडु रिलेटेड बहुत सारी रैंकिंग है, मैं अब रिपीट नहीं करूंगा क्योंकि ऑलरेडी मैं बता भी चुका हूं कि किन किन रैंकिंग में इसने टॉप किया है। तुम लोगों से बस इतनी ही मेरी गुजारिश रहेगी, तो कोशिश किया करो कि जो जो स्टेट जिस जिस में टॉप पर है, जो भी स्टेट जिस जिस चीज में टॉप पर है, उसको अपने पास मेरे भाई एक बार लिख लो, ठीक है। इसका फायदा क्या रहेगा कि तुम्हें यह पता होगा जब जब वो स्टेट आएगा कि हाँ भाई फलाना स्टेट किस मामले में टॉप पर है, हाँ भाई फलाना स्टेट किस मामले में टॉप पर है, हाँ भाई फलाना स्टेट किस मामले में टॉप पर है, तो तुम्हारे पास खुद का एक डेटा, कंपाइल्ड डेटा होगा जिसमें कि तुम बेहतर तरीके से अपने नोट्स मेंटेन करके चल पाओगे। ओके, इतना काम जरूर कर लिया करो मेरे भाई, इतने से तुम्हारा बहुत सारा काम निकल जाएगा, ठीक है। एक सेकंड रुकना, नेक्स्ट, अगला सवाल, अगला सवाल, नेक्स्ट। प्रधानमंत्री Narendra Modi SCO council council of state के 20वें शिखर सम्मेलन में भारतीय प्रतिनिधित्व मंडल का नेतृत्व किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने एससीओ की जो मीटिंग रही उसमें इंडियन डेलीगेशन को इन्होंने रिप्रेजेंट किया। सवाल उठता है कि which country chaired the इस मीटिंग, किस कंट्री के द्वारा इस मीटिंग की अध्यक्षता की गई थी? तो देखो एससीओ के दो समिट है, एक तो है हेड्स ऑफ स्टेट का और एक था हेड्स ऑफ गवर्नमेंट का। तो हेड्स ऑफ स्टेट की जो अध्यक्षता है 2020 की वो रशिया के पास है और हेड्स ऑफ गवर्नमेंट की जो अध्यक्षता है ये इंडिया के पास है 2020 की। और ये कौन सा रहा था? हेड्स ऑफ स्टेट का रहा था, H O S, heads of state का। और ये रशिया ने होस्ट किया था, रशिया की रशिया की अध्यक्षता में इसको आयोजित किया गया था, रशिया की अध्यक्षता में इसको आयोजित किया गया था। नेक्स्ट, केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने अरुणाचल प्रदेश के किस जिले में भारत की पहली सौर आधारित एकीकृत बहुग्राम जल आपूर्ति परियोजना समर्पित करी? Union Jal Shakti minister Gajendra Singh Shekhawat dedicated India's first solar power based integrated multi village water supply project in which district of the Arunachal Pradesh? Arunachal Pradesh, Arunachal Pradesh के किस डिस्ट्रिक्ट में, किस जिले में भारत की पहली integrated multi village water supply project को समर्पित किया गया जल शक्ति मिनिस्टर गजेंद्र सिंह शेखावत के द्वारा? तो आंसर बनता है लोअर दिबांग घाटी। किस जिले में दोस्त? लोअर दिबांग घाटी, लोअर दिबांग घाटी, I think so याद रहेगा, लोअर दिबांग घाटी। ओके, लोअर दिबांग घाटी। यार दोस्त, अ, current affairs क्या मतलब इतने बुरे लग रहे हैं कि लाइक भी नहीं करोगे, इतने बुरे लग रहे हैं कि मेरे दोस्त लाइक भी नहीं करोगे। फटाफट फटाफट लाइक कर दिया करो यार सेशन को। हर कंडीशन में हर सूरत में तुम्हारे लिए अवेलेबिलिटी रहती है, तो तुम इतना काम तो कर सकते हो यार। फटाफट फटाफट सेशन को लाइक कर दो। बच्चे इतने सारे देखते हैं और लाइक इतना कम रहता है, समझ में नहीं आता कमी कहां पर हो रही है। मेरे पार्ट से कमी हो रही है तो समझ में आएगा, चलो ठीक है मैं करूंगा, लेकिन फिर भी अगर नहीं है कमी तो मेरे भाई एक बार लिख दो कि हाँ सर ये वाली प्रॉब्लम है, ये समस्या है, इसलिए हम लोग लाइक नहीं कर रहे हैं, तो फिर, फिर उसका निष्कर्ष, उसका रिजल्ट ढूंढेंगे, उसका तरीका क्या है। ठीक है, फटाफट फटाफट लाइक कर दो। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, डैनियल मेदवेदेव ने जर्मन अलेक्जेंडर ज़ेवरेव को हराकर पहली बार 2020 पेरिस मास्टर्स का पुरुष एकल का खिताब जीता। वो किस देश से हैं? Daniil Medvedev has won the men's single title of the 2020 Paris Masters for the first time by defeating the German Alexander Zverev. He is from which country? Answer, he is from Russia. देखो जो डैनियल मेदवेदेव है ये रशिया से हैं और इन्होंने जर्मनी के जो अलेक्जेंडर ज़ेवरेव है इनको हराकर पुरुष एकल का खिताब जीत लिया पेरिस मास्टर्स का। पेरिस मास्टर्स का पुरुष एकल का खिताब रहा था डैनियल मेदवेदेव के नाम, और ये डैनियल मेदवेदेव रशिया से हैं। ठीक है, डैनियल मेदवेदेव कहां से हैं? रशिया से हैं। नेक्स्ट, अगला, अगला मेरे दोस्त इंपॉर्टेंट, किस राज्य सरकार ने कोविड नाइनटीन महामारी के बावजूद 100% परिणाम प्राप्त करने के लिए स्कूलों को सशक्त बनाने के उद्देश्य से 2020-21 के लिए मिशन शत प्रतिशत शुरू किया है? Which state government has launched mission शत प्रतिशत for 2021 aimed at empowering school to achieve 100% result despite the COVID-19 pandemic? Answer बनेगा ऑप्शन नंबर 2 पंजाब। पंजाब ने मेरे दोस्त कोविड नाइनटीन पेंडेमिक के मद्देनजर एक शत प्रतिशत, शत प्रतिशत, कौन सा शत प्रतिशत, मिशन शत प्रतिशत is launched by the Punjab state government. Mission शत प्रतिशत is launched by the Punjab state government. Next, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नौवहन मंत्रालय का नाम बदलकर बंदरगाह, नौवहन और जलमार्ग मंत्रालय कर दिया। मंत्री कौन है? Prime minister Narendra Modi renamed ministry of shipping to the ministry of ports, shipping and waterways. Who is a minister? Answer option number 1 Mansukh Mandaviya. Mansukh Mandaviya इसके मिनिस्टर हैं। मनसुख मंडाविया इसके मिनिस्टर। मनसुख मंडाविया साहब की बात करते हैं तो मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग देख रहे थे, अब ये ministry of port, shipping and waterways देखेंगे। सिर्फ मिनिस्ट्री का नाम बदला है, बाकी सब कुछ सेम है, सिर्फ मिनिस्ट्री का रीनेम किया गया है। ठीक है, सिर्फ मिनिस्ट्री को रीनेम किया गया। नेक्स्ट देखिएगा अगला, हॉर्नबिल फेस्टिवल 2020 की वस्तुतः मेजबानी कौन सा देश करेगा? Which country will host the Hornbill Festival 2020 virtually? Answer बनता ऑप्शन नंबर 4 नागालैंड। नागालैंड है जो कि हॉर्नबिल फेस्टिवल 2020 की मेजबानी करेगा। तो Hornbill festival Nagaland, Hornbill festival Nagaland, okay, Hornbill festival कौन सा है? नागालैंड का है। नेक्स्ट, किसको प्रशासनिक और बजटीय प्रश्न पर संयुक्त राष्ट्र सलाहकार समिति के लिए चुना गया है? Who has been elected to the United Nations Advisory Committee on Administrative and the Budgetary Questions? तो Administrative and Budgetary Questions पर एक एडवाइजरी कमेटी यूनाइटेड नेशन की, और उसमें किसको इलेक्ट किया गया है? विदिशा मित्रा को। किनको? विदिशा मित्रा को। ये नाम याद रखना, विदिशा मित्रा को यहां पर इलेक्ट किया गया, ये इंपॉर्टेंट बनेगा।
ये इंपॉर्टेंट बनेगा। विदिशा मित्रा को प्रशासनिक और बजटीय प्रश्न पर संयुक्त राष्ट्र सलाहकार समिति के लिए चुना गया है। सिक्किम के पूर्व मुख्यमंत्री का नाम क्या है जिनका हाल ही में निधन हो गया? सिक्किम के पूर्व मुख्यमंत्री का नाम है Sanchman Limbu. Sanchman Limbu, Sanchman Limbu is the name of the former Sikkim chief minister who has passed away recently. Sanchman Limbu Sikkim के पूर्व मुख्यमंत्री हैं जिनका हाल ही में निधन हो गया। किसने ट्रांसजेंडर पर Rasathi the other side of a transgender उपन्यास लिखा है? Who has penned the novel Rasathi the other side of transgender on transgender, okay, मतलब ऑन ट्रांसजेंडर एक नोवेल लिखा गया the Rasathi the other side of a transgender. सवाल ये किसने लिखी है पुस्तक, किसने ये नोवेल लिखा है? Saseendran, Saseendran Kalanickal, Saseendran Kalanickal, Saseendran Kalanickal has authored, has authored a novel Rasathi the other side of a transgender which is on transgender, जो कि एक ट्रांसजेंडर के ऊपर है, जो कि एक ट्रांसजेंडर के ऊपर है। अगला, कौन बच्चों के लिए अपनी किताब the other the coward and the sword लेकर आएँगे? Who will come out with his book for children, The Coward and the Sword? Answer is option number 2, Jugal Hansraj. Jugal Hansraj will come out. Jugal Hansraj has authored The Coward and the Sword. It is a book, okay? The Coward and Sword जो किताब है इसके लेखक का नाम है जुगल हंसराज, जुगल हंसराज। अगला, WhatsApp has partnered with 5 Indian bank to process its payment services. WhatsApp ने अपनी भुगतान सेवाओं को संसाधित करने के लिए 5 भारतीय बैंकों के साथ साझेदारी की है। अभी हाल ही में national payment corporation of India ने, एनपीसीआई ने व्हाट्सएप को क्लियर कर दिया कि तुम व्हाट्सएप पे शुरू करेंगे, जिसके जैसे कि यूपीआई बेस्ड सर्विस स्टार्ट कर सकते हो। उसके लिए इसने 5 बैंक के साथ कोलैबोरेशन किया है, State Bank of India, HDFC bank, ICICI bank और एक्सिस बैंक। और इसके अलावा एक और बैंक बनता है ये Jio payment bank, Jio payment bank, okay. Jugal Hansraj actor, हाँ मेरे भाई वही एक्टर जो जुगल हंसराज है वो एक्टर है, उन्हीं ने लिखी है बुक। नेक्स्ट, अगला, अपनी इक्यावनवीं उड़ान में भारत के polar satellite launch vehicle C forty nine ने 9 अंतर्राष्ट्रीय ग्राहक उपग्रहों के साथ सफलतापूर्वक earth observation satellite zero one launch किया। India polar satellite launch vehicle C forty nine in its fifty first flight successfully launched Earth observation satellite zero one along with 9 international customer satellite. One is from Lithuania, 4 from which country and 4 from USA. एक लिथुआनिया से है, 4 यूएसए से हैं और 4 बाकी के कहां से हैं? आंसर बनता है 4 बाकी के लग्जमबर्ग से हैं, 4 बाकी के आपके लग्जमबर्ग से हैं, ओके, 4 बाकी के आपके लग्जमबर्ग से, मतलब कुल मिलाकर 9 सैटेलाइट को भेजा गया था, एक लिथुआनिया का, 4 यूएसए का, 4 लग्जमबर्ग का, 4 लग्जमबर्ग का। अच्छा, इसी के प्राइम मिनिस्टर के साथ मोदी जी ने आज विजिट के लिए बोला है, 19 तारीख को एक समिट रहेगा इनका वर्चुअल। इसके प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर का नाम क्या है? ठीक है, जेवियर वेटलेट, वेटटेल, जेवियर वेटटेल, जेवियर वेटटेल, ये नाम याद रखने आपको, इंपॉर्टेंट बनेगा, ठीक है। अगला मेरे दोस्त, किसको Marylebone, Marylebone cricket club foundation का संरक्षक नियुक्त किया गया? Who has been appointed patron of the Marylebone Cricket Club Foundation? Option number 1 Michael Holding को, माइकल होल्डिंग को।
ठीक है, माइकल होल्डिंग को मैरिलेबोन क्रिकेट क्लब फाउंडेशन का पैट्रॉन नियुक्त किया गया, पैट्रॉन नियुक्त किया गया। Next, FASTag will be compulsory for four wheelers from which date? चार पहिया वाहनों के लिए फास्टैग कब से अनिवार्य हो जाएगा? अब सभी वाहनों के लिए जो चार पहिया है उनके लिए जो अनिवार्य होगा ये जनवरी 2021 से, जनवरी 2021 से फोर व्हीलर्स के लिए FASTag will be mandatory. Okay, FASTag will be mandatory. Next मेरे दोस्त, ये वेस्ट इंडीज के थे माइकल होल्डिंग। अगला, for which novel Malayalam author S Harish has won the 2020 JCB prize for literature? किस उपन्यास के लिए मलयालम लेखक एस हरीश ने साहित्य के लिए 2020 जेसीबी पुरस्कार जीता है? तो ये मस्टेस, मस्टेस, ठीक है, जो मस्टेस है इस नोवेल के लिए जेसीबी प्राइज मिला है मलयालम ऑथर एस हरीश को। तो एस हरीश जिन्होंने एक नोवेल लिखा जिसका नाम है मस्टेस, इनके लिए इनको जेसीबी प्राइज से सम्मानित किया गया। और सवाल यहां पर यह है कि मस्टेस जिसको कि ट्रांसलेट किया था English by the Jayasree Kalathil and publish by the Harper Collins India. Mustache अंग्रेजी में जयश्री कलाथिल द्वारा अनुवादित की गई और हार्पर कॉलिंस इंडिया द्वारा प्रकाशित की गई। सवाल यह है कि it is awarded annually with how much amount, यह प्रतिवर्ष कितनी राशि से सम्मानित किया जाता है, मतलब इसके तहत प्रतिवर्ष कितनी राशि दी जाती है सम्मान के तौर पर, तो 25 लाख रुपए। बहुत महंगा अवार्ड है मेरे भाई, सबसे महंगा अवार्ड है ये लिटरेचर में, 25 लाख रुपए दिए जाते हैं जेसीबी प्राइज के तहत। विद्या बालन द्वारा अभिनीत और सह निर्मित, विद्या बालन द्वारा अभिनीत और सह निर्मित नटखट ने सर्वश्रेष्ठ भारत लघु फिल्म समारोह 2020 के तीसरे संस्करण में बहत्तर तीसरे संस्करण में शीर्ष पुरस्कार जीता, जो इसे ऑस्कर नामांकन के लिए योग्य बनाता है। यह किसके द्वारा निर्देशित है? नटखट, जो कि विद्या बालन ने प्रोड्यूस भी करी है और उसमें अपनी भूमिका भी निभाई। इसके, इसने भी हाल ही में जो थर्ड एडिशन रहा था best of India short film festival 2020, उसमें टॉप प्राइज जीता और इसके साथ वो यहां पर ऑस्कर नॉमिनेशन के लिए एलिजिबल हो गई। अब यहां पर यह कि इसको डायरेक्ट किसने किया है? It is direct, it is directed by the Shaan Vyas. Shaan Vyas के द्वारा इसे डायरेक्ट किया गया था, इसे याद रखना है। It is directed by whom? It is directed by the Shaan Vyas. Shaan Vyas के द्वारा इसे डायरेक्ट किया गया था। ओके, सान व्यास के द्वारा इसे डायरेक्ट किया गया था। नेक्स्ट मेरे दोस्त, अगला, राष्ट्रीय कानूनी सेवा दिवस किस दिन मनाया जाता है? इंटरनेशनल या national legal service day. National legal service day हम लोग कब मनाते हैं? तो नेशनल लीगल सर्विस डे हम लोग 9 November को मनाते हैं। 5 को सुनामी वाला आ गया, 6 को आ गया वॉर एंड आर्म्ड कंफ्लिक्ट में एनवायरमेंट के प्रोटेक्शन वाला डे, और 2 को आ गया आपका ये 7 को आ गया था नेशनल कैंसर अवेयरनेस डे, और 2 को डे आ गया था आपका ये वाला यार जिसमें कि, अ, क्राइम वाला, international day to end impunity for crime against journalist, ये आपका 2 तारीख को सेलिब्रेट किया जाता है, 2 तारीख को मनाया जाता है। अगला सुनिएगा मेरे दोस्त, अपना आंसर यहां पर बनता है ऑप्शन नंबर 2, 9 November को नेशनल लीगल सर्विस डे मनाते हैं। Science for and with society, science for and with society is the theme of the world science day for peace and development. जो विश्व में शांति और विकास के लिए विज्ञान दिवस है उसका विषय है science for and with society. सवाल यह है कि इस दिन का विषय क्या है, इस दिन सॉरी इस ये दिन कब मनाया जाता है? तो ये दिन 10 November को मनाते हैं। ये जो दिन मनाया जाता है 10 तारीख को मनाया जाता है। 10 November को एक डे मनाते हैं, उसका नाम है world science day for peace and development. इसका थीम रहा था science for, science for and with society, science for and with society. I hope so guys यहां तक क्लियर होगा, ठीक है, आशा करता हूं यहां तक सारी चीजें क्लियर होंगी। नेक्स्ट देखिएगा अगला, किसने पहले ब्रिक्स वित्त मंत्रियों और केंद्रीय बैंक गवर्नरों की बैठक में भाग लिया? Who has attended first BRICS finance minister and central bank governors meeting? Answer बनता ऑप्शन नंबर 2 निर्मला सीतारमन। जो निर्मला सीतारमन है इन्होंने फर्स्ट ब्रिक्स फाइनेंस मिनिस्टर की और सेंट्रल बैंक गवर्नर्स की मीटिंग रही थी, इसमें पार्टिसिपेट किया, इसे भी इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना। भारत मोबाइल कांग्रेस 2020 के चौथे संस्करण का विषय क्या है? What is the theme of the fourth edition of the India mobile congress 2020? Answer बनेगा inclusive innovation smart secure and sustainable. Inclusive innovation smart secure sustainable, inclusive innovation smart secure sustainable, यह इंडिया मोबाइल कांग्रेस 2020 का विषय है और इसका चौथा एडिशन दोस्तों जल्दी ही आयोजित किया जाएगा। ओके, अगला देखिएगा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी किस शहर में आयकर अपीलीय न्यायाधिकरण के अत्याधुनिक कार्यालय सह आवासीय परिसर का उद्घाटन करेंगे? कर दिया, कर दिया मेरे भाई, मोदी जी ने यहां पर उद्घाटन कर दिया। अब इसका नाम क्या है जरा एक बार क्लियर फिर दोबारा सुन लो। इनकम टैक्स अपीलेट ट्रिब्यूनल का एक ऑफिस कम रेजिडेंशियल कॉम्प्लेक्स है, ऑफिस भी है वो रेजिडेंशियल कॉम्प्लेक्स भी है। सवाल यह है कि किस शहर में मोदी जी के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया है? तो इसका उद्घाटन कटक में किया गया है, इसका उद्घाटन कटक में किया गया, उड़ीसा के कटक में इनकम टैक्स अपीलेट ट्रिब्यूनल का जो ऑफिस कम रेजिडेंशियल कॉम्प्लेक्स है उसका उद्घाटन किया गया था। किस राज्य ने तेजपुर लीची को भौगोलिक संकेत टैग दिया है? Tezpur litchi of which state has been granted the geographical indication tag? Answer बनेगा असम। असम की तेजपुर लीची को, असम की जो ते, असम की जो तेजपुर लीची है उसको geographical indication tag GI tag दिया गया, जीआई टैग दिया गया है। The hitman the Rohit Sharma story किसके द्वारा लिखी गई है? The hitman the Rohit Sharma story is authored by whom? It is authored by the Vijay Lokapally and G Krishnan. Vijay Lokapally and G Krishnan के द्वारा, विजय लोकपल्ली एंड जी कृष्णन के द्वारा, जी कृष्णन के द्वारा the hitman the Rohit Sharma story को लिखा गया है। नेक्स्ट, पंद्रहवें वित्तीय आयोग ने वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस बाईस, दो हज़ार इक्कीस बाईस से दो हज़ार पच्चीस छब्बीस तक की अवधि के लिए अपनी रिपोर्ट राष्ट्रपति को सौंपी। इसके चेयरमैन कौन? अभी इसकी एक कॉपी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को, मोदी जी को भी सौंप दी गई है, नरेंद्र मोदी जी को भी यहां पर सौंप दी गई है। तो 15 फाइनेंस जो कमीशन है उसने भी हाल ही में 2021-22 से लेकर 2025-26 तक अपनी रिपोर्ट सबमिट करी थी ऑनरेबल प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। सवाल ये इसके चेयरमैन का नाम क्या है? एन के सिंह। एन के सिंह इसके चेयरमैन है, एन के सिंह इसके चेयरमैन है। पटना और गया के बाद कौन सा हवाई अड्डा बिहार का तीसरा परिचालन हवाई अड्डा बन गया है? Which airport become the first operational airport in Bihar after Patna and Gaya? Answer है दरभंगा। दरभंगा एयरपोर्ट, जो दरभंगा एयरपोर्ट है ये पटना और गया के बाद तीसरा ऑपरेशनल एयरपोर्ट बन गया है। नेक्स्ट देखिएगा, डीआरडीओ भवन परिसर के अंदर स्थापित एंटी सैटेलाइट मिसाइल के मॉडल का किसके द्वारा अनावरण किया गया था? एक मॉडल है anti satellite mission installed inside the DRDO Bhavan premises, जो इंडिया का एसेट मिसाइल रहा था, इसका एक मॉडल है, अभी हाल ही में डीआरडीओ भवन प्रीमाइसेस में अनवील किया गया। किसने अनवील किया था? राजनाथ सिंह साहब ने। राजनाथ सिंह साहब के द्वारा इसे अनवील किया गया था। ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्त, डिटेल में भी मैंने पढ़ाया था ये। वयोवृद्ध लेखक और गुजराती स्तंभकार का नाम क्या है जिनका हाल ही में निधन हो गया? What is the name of the veteran author and Gujarati columnist who has passed away recently? तो इनका नाम है फादर वेल्सिस। फादर वेल्सिस का भी हाल ही में निधन हो गया है। And Father Velsis is the name of the veteran author, he was, he was an author, he was the Gujarati columnist. वह एक गुजराती कॉलमनिस्ट भी थे और वह एक लेखक भी थे, कि वह एक ऑथर भी थे, इनका निधन हुआ। नेक्स्ट, कर्मचारी, कर्मचारियों राज्य बीमा निगम ने, कर्मचारी राज्य बीमा निगम ने, इसे हम लोग कर लेते कर्मचारी राज्य बीमा निगम। तो कर्मचारी राज्य बीमा निगम ने अटल बीमित व्यक्ति कल्याण योजना 1 जुलाई 2020 से बढ़ाकर कब तक विस्तारित कर दी है? Employees state insurance corporation, employee state insurance corporation had extended, had extended Atal Bimit Vyakti Kalyan Yojana from first of July 2022 by which date? कब तक इसे बढ़ा दिया है? फटाफट बताइए मेरे दोस्त, कब तक इसे बढ़ा दिया है? ओके, आंसर बनता है यहां पर मेरे दोस्त ऑप्शन नंबर 4, 30 जून 2021 तक, 30 जून 2021 तक। नेक्स्ट, नेशनल एजुकेशन डे कब सेलिब्रेट होता है? नेशनल एजुकेशन डे कब मनाया जाता है? नेशनल एजुकेशन डे आपका 10 नवंबर को मनाते हैं? नहीं यार, नेशनल एजुकेशन डे आपका 11 नवंबर को मनाया जाता है। नेशनल एजुकेशन डे 11 नवंबर को हम लोग सेलिब्रेट करते हैं। नेक्स्ट देखिएगा, a book your best day is today is authored by whom? एक पुस्तक your best day is today किसके द्वारा लिखित है? तो ये लिखी गई है अनुपम खेर के द्वारा। अनुपम खेर ने एक बुक लिखी your best day is today, your best day is today is authored by the Anupam Kher. Next, कौन सा देश, कौन सा देश सबसे बड़े गैस आयातक पेट्रोनेट एनर्जी लिमिटेड के नए प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी होंगे? कौन से देश के, कौन देश के, अच्छा कौन देश के, ये अच्छा अच्छा कौन देश के सबसे बड़े गैस आयातक, गैस आयातक पेट्रोनेट एनर्जी लिमिटेड के नए प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी होंगे? तो आंसर बनता option number 3 Akshay Kumar Singh, Akshay Kumar Singh, okay Akshay Kumar Singh होंगे। इसे इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना मेरे भाई। नेक्स्ट अगला देखिएगा, टोक्यो फिल्म फेस्टिवल में।
मराठी फिल्म कार्चनिसची बारी एकमात्र भारतीय प्रविष्टि किसके द्वारा निर्देशित है? मराठी फिल्म कार्चनिसची Bari is only Indian entry at the Tokyo Film Festival. It is directed by whom? ये किसके द्वारा डायरेक्ट की गई है? तो ये डायरेक्ट की गई मीता माखन के द्वारा। मीता माखन, अरे नहीं यार, it is directed by the Mangesh Joshi. Mangesh Joshi के द्वारा इसे डायरेक्ट किया गया है। भाई इससे पहले वाले का आंसर था अक्षय कुमार सिंह और इससे पहले वाले का आंसर था अनुपम खेर। आपका जो आंसर बनता 46 का, it is Mangesh Joshi. Mangesh Joshi, okay, Mangesh Joshi. Next, किस देश ने महात्मा गांधी पर गांधी के बारे में मेरी समझ एक विशेष संकलन जारी किया? Which country release a special anthology on Mahatma Gandhi, my understanding about Mahatma Gandhi, my understanding about Gandhi. So guys answer बनता है यहाँ पर नेपाल। अभी हाल ही में नेपाल, नेपाल की जो प्रेसिडेंट विद्या देवी भंडारी, उनके द्वारा इस एंथोलॉजी संकलन को जारी किया गया था जो महात्मा गांधी के ऊपर है, जिसका टाइटल है my understanding, my understanding about Gandhi, my understanding about Gandhi. एक पुस्तक how to be a writer किसने लिखी है? अब पुस्तक how to be a writer is authored by whom? How to be authored is how to be a writer is authored by Ruskin Bond. तो रस्किन बॉन्ड के द्वारा एक पुस्तक लिखी गई, इसका नाम है how to be a writer, how to be a writer, how to be a writer, how to be a writer is authored by the Ruskin Bond. Next, किस शहर में दूसरा विश्व स्वास्थ्य एक्सपो आयोजित किया गया? Second world world health expo was held in which city? Answer बनता वुहान, चीन। वुहान, चीन के वुहान में, चीन के वुहान में सेकंड वर्ल्ड हेल्थ एक्सपो को आयोजित किया गया था। किसने व्यवसायों के लिए पे आउट लिंक लॉन्च किया? बस बात खत्म इतना। Who launch pay out link for businesses? तो it is launch by the Paytm. Paytm ने भी हाल ही में पे आउट लिंक जारी किया है किसके लिए दोस्त? जितने भी बिजनेसेस हैं उनके लिए। तो बिजनेस के लिए पे, अभी पेटीएम ने एक पे आउट लिंक जारी किया है, ठीक है। बिजनेस के लिए अभी पेटीएम ने पे आउट लिंक जारी किया है, okay. Pay out link is launch by the Paytm. Next, which state has launch Secha Samadhan? एक मोबाइल एप्लीकेशन है सेचा समाधान, और ये सेचा समाधान किस राज्य के द्वारा जारी की गई है? यह है उड़ीसा। उड़ीसा सरकार ने अभी हाल ही में सेचा समाधान नामक एक सेचा समाधान नामक एक दोस्त एप्लीकेशन है, इसे लॉन्च किया है। किस दिन को लोक सेवा प्रसारण दिवस के रूप में मनाया जाता है? Public service broadcasting day is observed on which day? तो ये मनाया जाता है आपका 12 November को। वर्ल्ड निमोनिया डे भी इसी दिन आता है, तो वर्ल्ड निमोनिया डे भी 12 November को आता है, और public service broadcasting day, public service broadcasting day और world pneumonia day, public service broadcasting day और वर्ल्ड निमोनिया डे, ये दोनों ही आपके 12 November को मनाए जाते हैं। आईटीआरए मतलब होता है institute of teaching and research in Ayurveda. इसको inaugurate prime minister Narendra Modi ने कहां पर किया है? तो it is inaugurated in Gujarat, Jamnagar. Gujarat के जामनगर में prime minister Narendra Modi is inaugurated institute of teaching and research in Ayurveda. तो institute of teaching and and research in Ayurveda was inaugurated by inaugurated by Prime Minister Narendra Modi and it is inaugurated in Jamnagar, Gujarat. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुजरात के जामनगर में institute of teaching and research in Ayurveda का उद्घाटन किया है। इसे यार बहुत इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना, ठीक है। नेक्स्ट देखो, सेंटर फॉर डिसेबिलिटी स्पोर्ट्स ये मध्य प्रदेश के ग्वालियर में बना है। गंगा अवलोकन जो कि फर्स्ट म्यूजियम रही थी गंगा पे, ये उत्तराखंड के हरिद्वार में। फर्स्ट पिरूल पावर प्रोजेक्ट उत्तराखंड के उत्तरकाशी में। और सेफ सिटी जो प्रोजेक्ट है, एक वीमेन सेफ्टी कैंपेन है, इसको उत्तर प्रदेश के लखनऊ में, पहला शहर है जिसमें लॉन्च किया गया उत्तर प्रदेश का Lucknow. Next, prime minister Narendra Modi inaugurated national institute of Ayurveda in which city? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस शहर में राष्ट्रीय आयुर्वेद संस्थान का उद्घाटन किया है? तो ये किया था जयपुर, राजस्थान। राजस्थान के जयपुर में prime minister Narendra Modi inaugurated national institute of Ayurveda. National institute of Ayurveda का इनॉग्रेशन राजस्थान के जयपुर में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के द्वारा किया गया था। अब देखो, इसके अलावा और भी बहुत कुछ है। अगर इंटरनेशनल ट्रेड सेंटर को असम के गोलाघाट में इनॉग्रेट किया गया था, 2320 मीटर का लॉन्ग जो गिरनार रोपवे है ये गुजरात के जूनागढ़ में बना है। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना में सबसे बेहतर जो कोई डिस्ट्रिक्ट है वो हिमाचल प्रदेश का मंडी रहा है। फर्स्ट एवर मल्टी मॉडल जो लॉजिस्टिक पार्क है, ये मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क ये असम के बोंगाईगांव डिस्ट्रिक्ट में बना है, असम के बोंगाईगांव डिस्ट्रिक्ट में। तो मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क असम के बोंगाईगांव डिस्ट्रिक्ट में। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना में बेस्ट जो डिस्ट्रिक्ट है वो हिमाचल प्रदेश का मंडी है। और गिरनार रोपवे जो है ये जो कि 2320 मीटर लंबा है, ये गुजरात के जूनागढ़ में है। और अगर इंटरनेशनल ट्रेड सेंटर जो कि भारत में अपने तरीके का पहला है, ये असम के गोलाघाट में है, असम के गोलाघाट में है। Next, the nurse and diabetes विश्व मधुमेह दिवस का विषय है, यह किस दिन मनाया जाता है? The nurse and diabetes is the theme of the world diabetes day, it is observed on which day? तो ये जो मनाया जाता है 14 November को मनाते हैं। वर्ल्ड डायबिटीज डे आपका 14 ऑफ November को मनाया जाता है। World diabetes day 14 of November को मनाते हैं। कोविड नाइनटीन महामारी के प्रबंधन में आयुर्वेद की संभावित भूमिका पांचवें आयुर्वेद दिवस का केंद्र है, यह किस दिन मनाया गया? Potential role of Ayurveda in the management of the COVID-19 pandemic is the focus of the fifth Ayurveda Day. It was observed on which day? Potential role of Ayurveda in the management of COVID-19 pandemic is the focus of the fifth Ayurveda Day. जो पांचवा आयुर्वेदा डे जो कि आयुर्वेद दिवस आपका धन्वंतरी वाले दिन मतलब धनतेरस वाले दिन मनाया जाता है, और इस दिन के लिए बोला गया है कि इस दिन का जो फोकस रहा it was the potential role of Ayurveda in management of COVID nineteen pandemic. सवाल ये है किस दिन मनाया गया, तो ये 13 November को मनाया गया, 13 November को, 13 November को। नेक्स्ट, मैं मसीहा नहीं हूं सोनू सूद की आत्मकथा है, इसका सहलेखन किसके द्वारा किया जाएगा? I am no Messiah is an autobiography of Sonu Sood, it will be co-written by whom? It will be co-written by the Meena Iyer. Meena Iyer के द्वारा से लिखा जाएगा। मीना अय्यर लिखेंगी I am no मसीहा, जो कि एक ऑटोबायोग्राफी है सोनू सूद की। नेक्स्ट, शशि थरूर ने एक पुस्तक लिखी, इसका नाम है the battle of belonging. The battle of belonging Shashi Tharoor ने लिखी।
Coffee table book on discovering the heritage of Assam, ये पदमपानी बोरा ने लिखी। अ बकेट ऑफ फ्लावर ये कृष्णा सक्सेना ने लिखी है। विशेष कोड टू विन जो कि विशेष भृगुवंशी की, जो कि बास्केटबॉल प्लेयर है, बास्केटबॉल प्लेयर है विशेष भृगुवंशी, उनकी बायोग्राफी विशेष कोड टू विन, ये इसकी ऑथर का नाम है Nirupama Yadav. Bucket of flowers के Krishna Saxena. Coffee table book on discovering the heritage of Assam Padmapani Bora. The battle of belonging Shashi Tharoor, the battle of belonging Shashi Tharoor, Shashi Tharoor. Next, Prince Khalifa bin Salman Al Khalifa का निधन हो गया। यह किस देश के दुनिया के सबसे लंबे समय तक सेवा करने वाले प्रधानमंत्री थे? Prince Khalifa bin Salman Al Khalifa has passed away. He was the world longest serving prime minister of which country? He was the longest serving prime minister of Bahrain. वह बहरीन के सबसे लंबे समय तक बने रहने वाले प्रधानमंत्री थे। नेक्स्ट, अब जरा देखना ये न्यूज में रहा था जर्मनी क्यों? क्योंकि नाटो ने कहा है, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन ने एक ये नया स्पेस सेंटर बनाएगा जर्मनी के रामस्टीन में, जर्मनी के रामस्टीन में। सिंगापुर क्या है, ये पहला देश बन गया जिसने फेशियल वेरिफिकेशन को अनिवार्य कर दिया, एक तरीके से उसको यहां पर अलाउ कर दिया। तो वर्ल्ड का फर्स्ट कंट्री जिसने फेशियल वेरिफिकेशन को यूज किया है नेशनल आईडी स्कीम के तहत, तो ये पहला देश है। म्यांमार को इंडिया ने अभी हाल ही में एक सबमरीन दी, इसका नाम है आईएनएस सिंधुवीर, आईएनएस सिंधुवीर। और जिम्बाब्वे है, इसके साथ भारत ने 310 मिलियन का एक लाइन ऑफ क्रेडिट दिया है, मतलब इसे लोन दिया था किस चीज के लिए? जो जिम्बाब्वे में एक हवांगे थर्मल पावर स्टेशन है उसमें रिपावरिंग की फाइनेंसिंग के पर्पज से इस अमाउंट का यूटिलाइजेशन किया जाएगा। सर अक्टूबर मंथ का क्वेश्चन बैंक, विवेक शर्मा यूट्यूब पर सर्च करना अक्टूबर मंथ क्वेश्चन बैंक और उसके बगल में लिख देना आशीष गौतम, आपको पूरा का पूरा सेट मिल जाएगा, already provided, already provided. Next, किस बैंक ने डाकिए के माध्यम से डिजिटल जीवन प्रमाण पत्र जमा करने के लिए एक डोर स्टेप सर्विस पहल की सफलतापूर्वक शुरुआत की है? Which bank successfully launched the initiative doorstep service for submission of digital life certificate through postman? Answer बनता option number 2, India Post Payment Bank. तो इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक है जिसने कि अभी हाल ही में door step service for submission of digital life certificate through postman, मतलब कि जितने भी जो व्यक्ति होंगे, जो ओल्ड एज पर्सन होंगे, उन सभी को जीवन प्रमाण पत्र दिया जाएगा डाकिए के माध्यम से। तो डाकिया दोस्त घर घर जाएगा और जितने भी ओल्ड एज पर्सन होंगे उन सभी को जीवन प्रमाण पत्र सर्विस के माध्यम से, जो कि एक डोर स्टेप सर्विस है, घर घर जाकर दी जाएगी। इसको यहां पर शुरू किया गया है और इसको किया इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के द्वारा, इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के द्वारा इसे शुरू किया गया है। नेक्स्ट, गुजरात के कच्छ जिले में स्थित डोरडो गांव में सरहद विस्तार विकासोत्सव 2020 का उद्घाटन किसने किया? Who inaugurated Sarhad Vistar Vikasotsav 2020 at the Dhordo village situated in the Kutch district of Kutch district of the Gujarat? तो आंसर बनता है यहां पर ऑप्शन नंबर 2, अमित शाह के द्वारा किया गया है। अमित शाह ने गुजरात के कच्छ डिस्ट्रिक्ट में हाल ही में जो दोरदो विलेज है वहां पर सरहद विस्तार विकासोत्सव 2020 का उद्घाटन किया था।
Sir important days of October वो भी हो चुका है। आप लोग क्या करना, एक, एक टाइटल लिखना 10 डेज 10 क्लास, उसमें जो नाइन्थ क्लास रही है मेरी 10 डेज 10 क्लास एसबीआई, बगल में लिख देना भाई Ashish Gautam sir, 10 days 10 class SBI बगल में लिख देना आशीष गौतम सर। जो नाइन्थ क्लास हुई है इसमें, नाइन्थ क्लास हुई है उसमें आपको ये मिल जाएगा, ठीक है, नाइन्थ क्लास के नाम से मिल जाएगा आपको उसमें ये, ठीक है, इसे याद रखना। नेक्स्ट मेरे दोस्त, भारतीय नौसेना ने दक्षिण मुंबई के मझगांव डॉक में पांचवी स्कॉर्पियन पनडुब्बी वागीर लॉन्च करी। Indian Navy has launch fifth Scorpene submarine Vagir at the Mazagon dock of South Mumbai. The submarine designed by which country's naval defence and emergency company. Okay, तो देखो ये जो डीसीएनएस है मतलब कि naval defence and energy company है, ये किस देश की है जिसके द्वारा सबमरीन को डिजाइन और डिजाइन किया गया है। ओके, और जो कि एक इंडियन नेवी का प्रोजेक्ट 75 है उसका पार्ट भी है। तो ये है फ्रांस। फ्रांस की जो defence, naval defence and energy company है, इसने इस स्कॉर्पियन जो वागीर है इसको डिजाइन किया है। इसे थोड़ा ध्यान से समझना, ठीक है। नेक्स्ट, किस शहर में बढ़ते वायु प्रदूषण से निपटने के लिए प्रोजेक्ट एयर केयर शुरू किया गया है? Project air care has been launched to combat rising air pollution in which city? It is Gurgaon. तो गुड़गांव में जो प्रोजेक्ट एयर केयर है इसे शुरू किया गया है, जो भी राइजिंग एयर पॉल्यूशन है, जो भी एयर पॉल्यूशन है उसको यहां पर निपटने के लिए, ओके, उससे निपटने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट मेरे दोस्त अगला देखिएगा। नेक्स्ट, भारतीय जो food safety standard authority of India है, food safety standard authority of India है, food safety standard authority of India है, इसने डिसाइड किया है एक फूड सेफ्टी कोऑर्डिनेशन कमेटी बनाने की बात करी है, या यूं कहें कमेटी बनाने की बात करी है to manage the food safety emergency. जितना भी फूड खाद्य सुरक्षा आपात आता है, फूड सेफ्टी इमरजेंसी आती है, उसके लिए एक समिति का गठन करने का निर्णय लिया गया है। और ये भारतीय खाद्य और सुरक्षा एवं मानक प्राधिकरण मतलब food safety standard authority of India के द्वारा लिया गया। सवाल यह है इसके चेयरमैन का नाम क्या है? इसके चेयरमैन का नाम है अरुण सिंघल। अरुण सिंघल इस कमेटी को हेड करेंगे। अरुण सिंघल इस कमेटी को हेड करेंगे। नेक्स्ट, वैश्विक विश्व स्वास्थ्य संगठन किस देश में पारंपरिक चिकित्सा के लिए वैश्विक केंद्र की स्थापना करेगा? World Health Organization will set up global centre for traditional medicine in which country? Answer बनता है इंडिया। तो ये दोस्त कहां पर सेटअप करेगा? इंडिया में सेटअप करेगा। तो जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है ये ग्लोबल सेंटर बनाएगा फॉर ट्रेडिशनल मेडिसिन किस देश में? आंसर बनता है दोस्त इंडिया में। क्लियर है, इंडिया में। नेक्स्ट, सड़क यातायात पीड़ितों की स्मृति के लिए विश्व दिवस किस दिन मनाया गया? World day of remembrance for road traffic victim was observed on which day? Answer बनता 15 November. 15 November को world day for world day of remembrance for road traffic victim मनाया गया। इसे इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना, ठीक है, सारे इंपॉर्टेंट है डेज। तो जो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स है या यूं कहें रिटेल इन्फ्लेशन है, रिटेल इन्फ्लेशन, रिटेल इन्फ्लेशन है।
इसका डेटा भी रिलीज किया गया है और सवाल यह है कि रिटेल इन्फ्लेशन अक्टूबर में कितना रहा था? It was 7.61%, सितंबर में it was 7.27%, in October it was 7.61%। अक्टूबर में ये 7.61% था और सितंबर 7.27% था। ठीक है, ये भी आप लोगों को याद रखना है, ये दोनों डेटा अपने लिए इंपॉर्टेंट बनते हैं। आईआरसीटीसी हैदराबाद और सिकंदराबाद से भारत दर्शन दक्षिण भारत यात्रा शुरू करेगा। IRCTC will be starting Bharat Darshan Dakshin Bharat Yatra from Hyderabad and Secunderabad. सवाल यह है कि इसका विषय क्या है? इसका विषय क्या है? इसका विषय है show India to Indians, show India to Indians, show India to Indians, ये विषय है भारत दर्शन दक्षिण भारत यात्रा का। सवाल यह है कि आईआरसीटीसी से कहां से शुरू कर रहा है? तो हैदराबाद सिकंदराबाद से, ठीक है, हैदराबाद सिकंदराबाद से, हैदराबाद सिकंदराबाद। नेक्स्ट देखिए अगला, जाने माने भारतीय कवि गीतकार गुलजार के जीवन पर लिखी गई एक बोस्कियाना, बोस्कियाना एक नई हिंदी पुस्तक राधा कृष्ण प्रकाशन द्वारा प्रकाशित की गई है। Bosskiana, a new Hindi book on Gulzar, veteran Indian poet lyricist, has been published by the Radhakrishnan Prakashan. The book is edited and compiled by whom? इस बुक को एडिट मतलब कि संपादित और संकलित मतलब कंपाइल किसके द्वारा किया गया है? तो it is edited and compiled by the Yashwant Vyas, Yashwant Vyas के द्वारा। नेक्स्ट, किस भारतीय अमेरिकी व्यक्ति को कार्यवाहक अमेरिकी रक्षा सचिव क्रिस मिलर के चीफ ऑफ स्टाफ के रूप में नियुक्त नामित किया गया? अच्छा मेरे भाई जरा ध्यान से सुनना, इसकी क्वेश्चन की थोड़ी हिंदी ऊटपटांग हो गई है। स्टाफ के रूप में, के रूप में यहां से के रूप में नामित किया गया, ठीक है, नामित किया गया है। Which Indian American person has been named as the chief of staff to the acting US defence secretary Chris Miller? तो आंसर बनता ऑप्शन नंबर 4 काश पटेल को, काश पटेल को। किस राज्य सरकार ने ऑयल पाम प्रोजेक्ट शुरू किया है? तो ऑयल पाम प्रोजेक्ट मणिपुर के द्वारा शुरू की गई है। मणिपुर स्टेट गवर्नमेंट ने ऑयल पाम प्रोजेक्ट शुरू करी है। आसिफ बसरा का हाल ही में निधन हो गया, वह क्या थे? तो वह एक एक्टर थे, ठीक है, आसिफ बसरा, अभी इन्होंने सुसाइड कर लिया है और ये एक एक्टर थे, यह एक अभिनेता थे, ओके, अभिनेता थे। नेक्स्ट देखिएगा, किस बैंक पर आरबीआई ने भुगतान और निपटान प्रणाली अधिनियम 2007 के उल्लंघन के लिए 1 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया? RBI has impose a penalty of rupees 1 crore on which bank for contravention of payment and settlement system act 2007? Answer बनता पंजाब नेशनल बैंक पर। पीएनबी बैंक पर आरबीआई ने 1 करोड़ रुपए की पेनल्टी लगाई है। पेमेंट एंड सेटलमेंट सिस्टम दो हज़ार एक्ट 2007 के तहत कुछ कॉन्ट्रावेंशन रहा था, कुछ यहां पर उल्लंघन रहा था, उसी के मद्देनजर यहां पर 1 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया गया है। किस कंपनी ने university of Auckland business school के सेंटर ऑफ डिजिटल एंटरप्राइज के साथ मिलकर विश्व के पहला, विश्व का पहला अपेक डिजिटल सस्टेनेबिलिटी इंडेक्स को विकसित करने के लिए समझौता किया? विश्व के पहले, ठीक है, इसकी हिंदी में करना विश्व के पहला नहीं, विश्व के पहले, तो विश्व के पहले sustainability APEC digital sustainability index को विकसित करने के लिए किस कंपनी ने अभी हाल ही में यूनिवर्सिटी ऑफ ऑकलैंड का जो सेंटर ऑफ डिजिटल एंटरप्राइज है, कोड है, उसके साथ समझौता किया है? तो ये जो समझौता किया गया है ये किया गया है टीसीएस के साथ, टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज के साथ, टीसीएस के साथ, ठीक है, टीसीएस के साथ। इंडिया का जो फर्स्ट स्टैंड स्टैंड सैंडलवुड म्यूजियम है ये कहां पर स्टैब्लिश किया जा रहा है? भारत का पहला चंदन संग्रहालय किस शहर में स्थापित किया जा रहा है? यह Mysore Karnataka, Mysore Karnataka. India first sandal sandalwood museum is being established in Mysore Karnataka, Karnataka के मैसूर में किया जा रहा है। तो ये रहा आज का सेशन। आई होप सो तुम लोग के क्लियर होगा। पीडीएफ तुम्हें जल्दी ही मिल जाएगी इस सेशन की। अगेन तुम लोगों को बता देता हूं, जिन्हें भी फाइनेंशियल अवेयरनेस पढ़ना है इस बैच में एनरोल करा लो। आज मेरी 2 से 4 क्लास है, आंख बंद करके इसमें एनरोल करा लो वॉरियर 4.0 में। जिससे मेरे से मेरे से स्टैटिक अवेयरनेस पढ़ना है वो स्टैटिक जीके बैच में एनरोल करा लीजिए। यहाँ पर 2 बैच आ रखे हैं SBI PO के लिए, प्रीलिम्स और मेंस। तो मैं कहूंगा कॉम्बो वाला लेना, कॉम्बो वाले में वाई वन सिक्स एट कोड लगाना, फायदा मिलेगा मेरे दोस्त। किसी भी बैच को परचेज करने के लिए इस कोड का इस्तेमाल करना, वाई वन सिक्स एट का 72% डिस्काउंट और विद अनलिमिटेड वैलिडिटी है। आई होप सो गाइस सारी चीजें आपके बेहतर तरीके से क्लियर रही होंगी। मुलाकात करते हैं पेड क्लासेस में, इसके अलावा कल सुबह 7 बजे। तब तक के लिए टेक केयर दोस्तों।